क्या थी सती प्रथा? यह एक ऐसी प्रथा थी जिसमें पति की मौत होने पर पति की चिता के साथ ही उसकी विधवा को भी जला दिया जाता था। कई बार तो इसके लिए विधवा की रजामंदी होती थी तो कभी-कभी उनको ऐसा करने के लिए जबरन मजबूर किया जाता था। पति की चिता के साथ जलने वाली महिला को सती कहा जाता था, जिसका मतलब होता है पवित्र महिला। आइए जानते हैं सती प्रथा की शुरुआत कहाँ से हुई। मान्यताओं के अनुसार सती प्रथा की शुरुआत मां दुर्गा के सती रूप के साथ हुई थी, जब उन्होंने अपने पति भगवान शिव की पिता दक्ष के द्वारा किए गए अपमान से क्षुब्ध होकर अग्नि में आत्मदाह कर लिया था। अंतिम सती कौन थी? रूप कंवर को उसके पति की चिता पर जिंदा जला दिया गया। कई हजार लोगों ने भाग लिया। उनकी मृत्यु के बाद रूप कंवर को सती माता, एक सती माँ या शुद्ध माँ के रूप में प्रतिष्ठित किया गया। इस मौत ने तुरंत ही देश के विभिन्न हिस्सों में सार्वजनिक आक्रोश पैदा कर दिया। ब्रिटिश शासित भारत के पहले governor general Lord William Bentinck ने दिसंबर अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया था। यह एक प्राचीन हिंदू प्रथा थी जिसमें पति के अंतिम संस्कार के दौरान उसकी विधवा पत्नी भी चिता के साथ आत्मदाह कर लेती थी। वेद सती के बारे में विवरण नहीं देते, बस यह हमें एक संकेत देता है और बताता है कि जब एक महिला का पति मर जाए तो उसे क्या करना चाहिए। उदाहरण के लिए ऋग्वेद में पत्नी को जलाने का संकेत नहीं दिया गया है। नेक पतियों वाली इन अविवाहित युवतियों को स्वयं को सुगंधित बाम और सुगंध से सजाना चाहिए। सती प्रथा में विधवा पत्नी मृत पति की चिता के साथ जिंदा जल जाती थी। उस वक्त अधिक उम्र के पुरुष की शादी कम उम्र की लड़की से कर दी जाती थी। फिर उस पुरुष की मृत्यु हो जाने पर लड़की को भी उसकी लाश के साथ जलने पर मजबूर किया जाता था। महिलाओं पर हो रहे इस अत्याचार के खिलाफ ब्रह्मा समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय ने आवाज उठाई। उन्हीं के प्रयासों से 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में सती प्रथा पर रोक लगाई गई।